तो दोस्तों आज हम आपको बात करने वाले हैं कि आपको स्लैब की हाइट क्या रखनी चाहिए। देखिए ये मकान बना है, मैंने मोबाइल से रिकॉर्डिंग की है, आप देख सक रहे होंगे। और यहाँ पर एक फुली जो पिलर बने हुए हैं वो बन चुका है, वहाँ तक आपका दीवार बन चुकी है, वहाँ देख सकते हैं। इसके बाद स्लैब की हाइट क्या रखनी चाहिए अलग-अलग जगह पर डिपेंड करता है, क्योंकि ये लोग वेयर हाउस की अलग होती है स्लैब की हाइट। अगर बात करें नॉर्मल मकान की अलग होती है, कोई बड़ी सी बिल्डिंग या हॉस्पिटल बन रहे हैं उसकी स्लैब की हाइट अलग होती है। तो एक अगर नॉर्मल आप मकान बना रहे हैं रहने के लिए तो स्लैब की हाइट क्या रखनी चाहिए, और आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा कि मैं आपको इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज सारे क्लियर करने वाला हूँ। साथ साथ आप का जो <clears throat> घर बन चुका है उसमें आपकी किचन की हाइट क्या होगी, बाथरूम की हाइट क्या होगी, जो टावर बनता है आपका उसकी हाइट क्या होगी, इन सभी को आज हम डिस्कस करेंगे। तो नॉर्मली अगर हम बात करें स्लैब की हाइट, लगभग जो स्टैंडर्ड हाइट है वो टेन फीट है, दस फीट रखा जाता है। लेकिन जिस क्षेत्र में ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो वहाँ पर इसको ग्यारह फीट कर देते हैं लोग, बारह फीट कर देते हैं, लेकिन दस फीट स्टैंडर्ड है। और इसके डिसएडवांटेज भी कुछ हो सकते हैं दस फीट के, कि अगर भविष्य में आपका कभी जो रोड का लेवल है उसे बढ़ाया गया तो आपका जो स्लैब होगा वो काफ़ी कम हो जाता है, आपको मकान के ऊपर उठाने की आवश्यकता होती है, तब दिक्कतें होती है। तो स्टैंडर्ड हालांकि टेन है, बट आपको एटलीस्ट ग्यारह फीट मकान की हाइट रखनी चाहिए, क्योंकि फॉर सीलिंग वगैरह भी लगती है, मैं भी आगे दिखाऊंगा, तो उसमें एक डेढ़ फीट नीचे से फॉर सीलिंग लगाई जाती है तो वहाँ पर दिक्कत आती है। तो ये देखिए मैंने सेकेंड मकान जो कि इसमें स्लैब पड़ चुका है, प्रॉपर पुट्टी वगैरह भी हो चुकी है नॉर्मल सी। तो इसका जो स्टैंडर्ड मैंने बनाया पूरा दस फीट का इसमें फर्मा जो पिलर आप बनाते हैं दस फीट के पिलर तक वॉल बनी है। इसके बाद आपका नौ इंच का जो बीम पड़ता है वो पड़ी, इसके बाद स्लैब पड़ा है, तो अप्रॉक्स ग्यारह फीट पे इस पर ये स्लैब पड़ी, आप देख पा रहे होंगे फर्श से लेकर टॉप तक जो फर्श का स्लैब है और फर्श का से लेकर टॉप तक लगभग ग्यारह फीट यहाँ हाइट हो जाती है, तो आप देख सकते हैं। तो लगभग आपको ग्यारह फीट रखनी चाहिए। अगर आप वेयर हाउस बना रहे हैं, बड़ी बिल्डिंग बना रहे हैं, तो फिर आप और भी हाइट बढ़ा सकते हैं, बट एक जो नॉर्मल घर बता बनाते हैं उसके लिए ये होनी चाहिए। और इसके एडवांटेज मैं बता दूं, इसमें ग्यारह फीट में अप्रॉक्स दोस्तों क्या होता है, जहां पर ज़्यादा गर्मियां पड़ती हैं वहां थोड़ी सी गर्मी का इफेक्ट कम होता है, छत आपकी देर में तक पाती है वहाँ पर। और इसके एडवांटेज थोड़े से डिसएडवांटेज ये कि थोड़ा सा खर्च बढ़ जाता है घर का आपका। जब भी आप बनवाएंगे एक फीट जगह आपकी अगर बढ़ेगी हाइट तो आपको उसमें स्लैब बनाना होगा, सॉरी आपको वॉल बनानी होगी, पेंट कराना होगा, थोड़ा सा खर्च वो नॉर्मल होता है, कुछ खास नहीं। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप दस फीट पर बनाते हैं तो जो फॉर सीलिंग लगाते हैं तो आपकी हाइट केवल नौ फीट बचती है, लगभग एक फुट नीचे से। देखिए फॉर सीलिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ, लगभग एक फुट नीचे बना हुआ है, बीम को पूरा ढक दिया है। तो अगर यह घर लगभग दस फीट पे होता तो ये नौ फीट अप्रॉक्स आ जाता आपका नीचे। और इसके बाद भविष्य में अगर आप इसे ऊंचा करना चाहेंगे तो फिर दिक्कतें आती हैं। तो लगभग 11 फीट आप एटलीस्ट रखिएगा, जो एक स्टैंडर्ड साइज हालांकि 10 है बट आप 11 रखिएगा तो आपको फॉर सीलिंग वगैरह अगर आप भविष्य में आप लगवाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप देख सकते हैं ये फॉर सीलिंग। और दोस्तों अगर आप इस फॉर सीलिंग का पैच जानना चाहते हैं, इस पर कॉस्ट कितना लगा, कितने रुपए स्क्वायर फीट लगा, तो आप हमें कमेंट करके बताएं। हम, मैंने इस अपने ऑफिस में इसे करा रखा है तो मैं इसे पूरा एलिबरेट कर दूंगा कि इस फॉर सीलिंग का खर्च कितना आया है, कितने एरिया में लगा है और क्या इसका कॉस्ट वगैरह पड़ता है। तो आज हम इसके बात कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि अगर आपने लेट बाथ बनाते हैं तो वहाँ पर स्लैब का या अपना हाइट क्या रखना चाहिए। तो देखिए अगर आप दोस्तों किचन बना रहे हैं तो लगभग जो स्टैंडर्ड साइज है आठ फीट है। ये देख सकते हैं मैं किचन का एक डिज़ाइन दिखा रहा हूँ आपको, और यहाँ पर आठ फीट हाइट पर ये बना दिया गया है किचन, जो कि एक जो किचन एरिया उसे पूरा बनाया गया है और जो स्लैब आपका उसी के जस्ट बगल में लेट बाथ बना है तो उसको मैंने यहाँ पर कम करवाया है और उसकी हाइट लगभग सात फीट है। तो ये छत का लगभग स्टैंडर्ड दस होता होता है बट आप ग्यारह रखिएगा, वहीं फॉर सीलिंग क्योंकि एक फीट नीचे आ जाती है। इसके बाद आसानी से आपसे अगर किचन बना रहे हैं या लिड बाथ बना रहे हैं तो सात से आठ रख सकते हैं और आपका जो टावर होता है उसकी भी आठ फीट अप्रॉक्स रख सकते हैं। और अगर आप कभी भविष्य में पोर्च आगे बनवा रहे हैं घर पे तो उसकी स्टैंडर्ड अप्रॉक्स एट फीट होता है, एट फीट से कम मत बनवाएं अपना पोर्च, जिसमें आपको दिक्कत आगे ना देखने को पड़े और आपको भविष्य में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो ये स्टैंडर्ड साइज होते हैं। घर को बनवाते समय आपको अपने ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर को बताना होता है, तब ये सारे काम होते हैं।